Hello students, how are you? आज हम पढ़ेंगे 10th क्लास सीबीएसई बोर्ड की जो बुक है सप्लीमेंट्री या फुटप्रिंट्स विदाउट फीट का first chapter a triumph of surgery, जो लिखा हुआ है जेम्स हैरियोट के द्वारा। तो चलिए पहले हम आपको इसके बारे में स्टार्टिंग में बता देते हैं। ट्रिकी ए स्मॉल डॉग, जो ट्रिकी है वो एक छोटा कुत्ता है। इज़ पैम्पर्ड, जिसको बड़े ही पैम्पर्ड मीन्स लाड़ प्यार से जिसको पाला गया है, एंड ओवरफीड, जिसको बहुत खिलाया पिलाया जाता है, बाय हिज रिच मिस्ट्रेस, उसकी जो धनी मालकिन है। ही फॉल सीरियसली इल, लेकिन एक बार क्या होता है वो बहुत अधिक बीमार पड़ जाता है। And his mistress consults a veterinary surgeon, veterinary पशु चिकित्सक, और उसकी जो मालकिन है वो एक पशु चिकित्सक जो वेटरनरी सर्जन है उससे कंसल्ट करती है। आपको ये बता दें कि जो वेटरनरी सर्जन है वो कौन है, वो खुद जो राइटर हैं हमारे जेम्स हैरियोट जी वही हैं। Does be perform an operation, क्या उसका एक ऑपरेशन होता है, किया जाता है। डज द डॉग रिकवर, और क्या जो डॉग है वो रिकवर हो सकता है। I was really worried about Tricki this time. यहाँ पर जो आई है वो वेटरनरी सर्जन और जो हमारे राइटर हैं जेम्स हैरियोट जी उनको रेफर, रेफर करता है। वो कह रहे हैं I was really worried about Tricki this time, कि इस समय मैं बहुत अधिक चिंतित हो गया जब मैंने किसको देखा, ट्रिकी को। I had pulled my pulled up my car, मैंने रोका, पुल्ड अप रोका अपनी कार को। When I saw him in the street with his mistress, जब मैंने उसको गली में, स्ट्रीट में गली में या रास्ते में देखा अपनी मालकिन के साथ। एंड आई वाज शॉक्ड, मुझे बहुत धक्का लगा। एट हिज अपीयरेंस, उसको देख करके, यानी कि जब मैंने उसको देखा तो मुझे बहुत धक्का लगा। He had become hugely fat, वो बहुत अधिक मोटा हो गया था। Like a bloated sausage, bloated means होता है फूला हुआ, ब्लोटेड का मीन्स होगा फूला हुआ, और सॉसेज में जैसे कोई मांस का फूला हुआ बहुत बड़ा टुकड़ा हो। With leg at each corner, जिसके हर कोने में एक लेग, एक पैर निकल आया हो। हिज आईज ब्लडशॉट, उसकी आंखें बिल्कुल लाल हो गई थी। एंड र्यूमी, और उनमें से लगातार पानी बह रहा था, जैसे कोई बीमार हो जाता है तो उसकी आंखें लाल हो जाती हैं और उसमें से लगातार पानी बहता रहता है। उसी प्रकार जो आ, कौन था हमारा जो कुत्ता था ट्रिकी, उसकी आंखें भी ब्लड शॉट लाल हो गई थी और रूमी उनमें से भी पानी आ रहा था। स्टेयर्ड स्ट्रेट अहेड, और वो बिल्कुल सामने देख रहा था। एंड हिज टंग, और उसकी जो टंग, उसकी जो जीभ थी, लोड फ्रॉम हिज जो, वो हैंग्ड लूजली, हैंग्ड यानी कि वो लटकी हुई थी, बिल्कुल ढीली होकर उसके जबड़ों से बाहर लटकी हुई थी। Mrs Pumphrey hastened to explain, ये जो मिसेस पम्फ्री हैं ये उसकी मिस्ट्रेस हैं, जो ट्रिकी की हमने मिस्ट्रेस बताई है कि जो बहुत रिच थी, जो उसका बहुत ध्यान रखती थी, उनका नाम मिसेस पम्फ्री है। हैसन टू एक्सप्लेन, जब उन्होंने देखा कि जो लेखक हैं, जो डॉक्टर हैं, उन्होंने उसको देखकर गाड़ी रोक ली है, तो वो उनको एक्सप्लेन करने लगी। He was so listless, कि ये आजकल बहुत अधिक बेचैन रहता है, परेशान रहता है, डिस्टर्ब रहता है। मिस्टर हैरियोट, मिस्टर हैरियोट जो कि राइटर हैं और एक वेटरनरी सर्जन हैं। He seemed to have no energy, उन्होंने देखा उस डॉगी की तरफ, उस डॉग की तरफ, कुत्ते की तरफ, कि उसमें उन्हें कोई भी ऊर्जा, कोई भी एनर्जी उनको बिल्कुल भी नहीं दिखाई दी। I thought he must be suffering from malnutrition, उन्हें लगा कि शायद, I thought मैंने सोचा, ही मस्ट बी कि वो सफरिंग में पीड़ित है, कौन सी बीमारी से, मेनिस्ट्रेशन, ये होता है कुपोषण, कि ये कुपोषण की एक बीमारी होती है कि इसको वो लगी हुई है। So I have been giving him some little extras between, तो वो कह रही है कि जब उसको लेडी को लगा, उसकी मिस्ट्रेस को लगा कि उसको लगता है कुपोषण की बीमारी है, तो कहती है उसने उसे कुछ लिटिल एक्स्ट्रास, कुछ जितना वो खाता है उससे एक्स्ट्रा देना शुरू कर दिया। Between meals to build him up, between meals means उसके भोजन के बीच में, यानी कि उसको जो भोजन देती थी वो तो देती थी, लेकिन उसके बीच में उसने कुछ एक्स्ट्रा भी देना शुरू कर दिया टू बिल्ड हिम अप, जिससे कि वो उसको ताकतवर बना सके। जैसे सम माल्ट, कुछ जो गेहूँ से बना हुआ कोई पदार्थ, and cod liver oil, cod liver oil होता है एक तरह की मछली का तेल होता है, वो उसने उसको देना स्टार्ट कर दिया जिससे कि वो रिकवर हो सके। And a bowl of Horlicks, और क्या देती थी वो उसको, एक कटोरा भर के हॉर्लिक्स देती थी रात में, टू मेक हिम स्लीप, जिससे कि उसको अच्छे से नींद आ जाए। नथिंग मच रियली, इससे अधिक वो कुछ नहीं देती थी। लेकिन राइटर सोचता है कि इतना तो ये बता रही है, अभी पता नहीं हो रही है क्या क्या देती होंगी। And did you cut down on the sweet things as I told you, और वो कहता है, अब जो सर्जन है वो पूछता है, वेटरनरी सर्जन से पूछता है कि मैंने आपको पहले भी सलाह दी थी, इसका मतलब कि जो लेडी है, ये जो मिस्ट्रेस है, वो पहले भी उससे इस बारे में बात कर चुकी है, डिस्कस कर चुकी है। तो वो कहता है कि मैंने पहले आपको कट डाउन द स्वीट्स, मैंने कहा था कि कट कर दो, छुड़वा दो इसका स्वीट में जो मीठी वस्तुएं हैं, एज आई टोल्ड यू, मैंने जैसे आपको पहले भी बताया था। ओ I did for a bit but he seemed to be so weak, वो कहती है कि मैंने कोशिश की है लेकिन अब भी वो मुझे बहुत कमज़ोर दिखाई देता है। आई हैड टू रिलेंट, और जब वो मुझे कमज़ोर दिखाई दिया तो रिलेंट मीन्स होता है कि मैंने उसको जो है दोबारा खिलाना पड़ा, रिलेंट में दोबारा खिलाना पड़ा। ही डज लव क्रीम, उसको बहुत पसंद है cream cakes, chocolate, so I can not bear to refuse him, इसलिए मैं उसको मना नहीं कर सकती। I looked down again at the little dog, मैंने दोबारा लिटिल डॉग को देखा। That was in, that was the trouble, जो परेशानी में था। Tricki's only fault was greed, उसका एकमात्र जो कारण था उसकी बीमारी का वो उसका लालच था। He had never been known to refuse food, वो कभी भी मना नहीं करता था खाने को। He Would take us to meal any hour उसको किसी भी समय मील मीन्स भोजन किसी भी घंटे दे दो, सुबह में रात में वो खा लेता था। And I wondered about all the things Mrs Pumphrey had not mention मुझे आश्चर्य है कि ये सब होने के बाद भी जो मिसेस पैम्फ्री हैं, उन्होंने इस चीज़ों को मेंशन नहीं किया है, ध्यान नहीं दिया है। Are you giving him plenty of exercise तो अब राइटर पूछता है कि क्या तुम इनको एक्सरसाइज भी कराती हो? Well he has his little walks with me as you can see कहता है कि he has his little walk कि वो कभी कभी मेरे साथ आ जाता है, जैसे कि मैं घूमती हूँ, आप देख रहे हैं। बट होटकिन द गार्डनर लेकिन जो होटकिन है गार्डनर माली है has been down with lumbago लेकिन उसको बैक पेन की प्रॉब्लम हो गई है। So there has been no ring throwing lately लेकिन अब कोई प्लेट जो तस्तरी फेंकने का खेल होता है, वो नहीं होता है। I try to sound severe ठीक है, लेकिन मैं थोड़ा वो गंभीर आवाज़ में हो गई। Now I really mean this अब मैं ये, मुझे अब ये चाहिए। If you don't cut his food right now अब तुम्हें इसका जो भोजन है वो कम करना पड़ेगा। And give him more exercise और आपको इसको एक्सरसाइज करानी पड़ेगी। He is going to be really ill तो ये वास्तव में बहुत अधिक बीमार पड़ जाएगा। You must harden your heart तुम्हें अपने मन को कमज़ोर कर, आ, मतलब हार्ड करना पड़ेगा। And keep him on a very strict diet और इसकी जो डाइट है वो बहुत आपको लिमिट में देनी होगी। Mrs Pumphrey wrung her hands wrung means वो मसलने लगे अपने हाथ परेशान होकर। Oh I will Mister Herriot तुम देखना मैं ऐसे ही करूँगी मिस्टर हैरियट से बोलती है। I am sure you are right मुझे विश्वास है कि तुम सही बोल रहे हो but it is so difficult लेकिन बहुत मुश्किल है सो वेरी डिफ़िकल्ट बहुत मुश्किल है। She set off head down उसने आ, मतलब कह रही है बहुत मुश्किल है ऐसा करना इसकी डाइट को कम करना। इतना बोलकर वो चली गई सिर झुकाकर अलोंग द रोड रास्ते से होकर गई थी। एज इफ़ डिटरमाइंड और ऐसा लग रहा था उसको देखकर कि उसने दृढ़ निश्चय कर लिया है to put the new regime कि वो उसका जो रूटीन है रिजाइम मीन्स जो रूटीन है वो उसको फॉलो करेगी प्रैक्टिस इमीडिएटली तुरंत उसको वो फॉलो करेगी। I watched their progress with growing concern जब वो गाड़ी में बैठकर हैरियट जाने लगे तो उसने देखा उसकी मिस्ट्रेस को ट्रिकी की तो वो देखते हैं उसे देखकर उन्हें बड़ी चिंता हुई। Tricki was tottering along in his little tweed coat जो ट्रिकी है वो टोटरिंग में लड़खड़ा कर चल रहा था और उसने क्या पहना हुआ था? एक ट्वीड कोट पहना हुआ था। जैसे कि पहनते हैं ना कोट जो रिच वुमेन है जो अपने डोगी को जैसे कि इसमें दिखाया है पिक्चर में दिखाया गया है।
इसके लिए। और he had a whole wardrobe of these coats, और ऐसे कोट की उसके पास पूरी की पूरी वार्डरोब में अलमारी थी। फॉर द कोल्ड वेदर, ठंड के मौसम में पहनने के लिए भी, एंड ए रेन कोट, और बारिश में के दिनों में भी पहनने के लिए। He struggled on drooping in his harness, Droopy struggle कर रहा था, वो ड्रूपिंग मीन्स झुका हुआ था, ड्रूपिंग झुका हुआ था, इन हिज हार्नेस, अपनी जो कि स्ट्रेस था उसके ऊपर, उसके गले में उसने कपड़े पहने हुए थे और गले में उसके फंदे पड़े थे, तो वो बहुत झुक कर चल रहा था, कुछ वह बीमार भी था। I thought it would be long before I heard from Mister Pumphrey. तो हैरियट सोचता है कि I thought it would be long before, लंबा समय नहीं लगेगा। I had heard इसको, मिसेस फैम्फ्री को मेरे पास आने में, यानी कि बीमार होने वाला है, ज़्यादा बीमार पड़ने वाला है। अब आगे देखते हैं क्या होता है। The expected call came within a few days, जो उसे उम्मीद थी कि कॉल आएगी तो वो उसके पास, हैरियट के पास कॉल आ जाती है। Mrs Pumphrey was distraught, distraught means very परेशान थी, अपसेट, अपसेट थी, बहुत चिंतित थी। ट्रिकी वुड ईट नथिंग, जो ट्रिकी है वो कुछ नहीं खा रहा था। Refuse even his favourite dishes, वो मना कर रहा था अपनी फेवरेट जो डिशेज थी जो उसको बहुत पसंद थी उनको भी मना कर रहा था। एंड बिसाइड्स, और इसके अतिरिक्त he had bouts of vomiting, bouts means बार बार वो क्या कर रहा था, वोमिटिंग, उल्टी कर रहा था। He spent all his time lying on a rug panting, वो हमेशा बिता रहा था, स्पेंट मीन्स बिता रहा था अपना सारा समय लेटे हुए एक रग, रग मीन्स होता है एक मोटी चादर, और पेंटिंग मीन्स हाँफते हुए, हाँफते हुए वो एक बिस्तर पर लेटा हुआ था। ये सब बातें जो फैम्फ्री है वो डॉक्टर को बताती है। Did not want to go for walks, वो कुछ समय से घूमने भी नहीं जा रहा था। Did not want to do anything, वो कुछ भी नहीं कर रहा था। I had made my plans in advance थे। अब जो मिस्टर हैरियट थे उन्होंने अपनी योजना पहले बना रखी थी कि जब भी कॉल मेरे पास आएगी मैं इस प्रॉब्लम को सॉल्व आउट करूँगा। The only way was to get Tricki out of the house for a period. तो कह रहे थे ओनली वे, केवल जो एक तरीका है ट्रिकी आउट, इसको बाहर किया जाए, कहाँ से, अपने घर से। I suggest that he be hospitalised, कि उनको हॉस्पिटल में बुलाया जाए, फॉर अबाउट ए फोर्टनाइट, कुछ समय के लिए, कुछ रातों के लिए, ठीक है, या कुछ दिनों के लिए, to be kept under observation, और उसको निरीक्षण में रखा जाएगा। The poor lady almost swooned, जैसे ही उस मतलब उस लेडी ने, उसकी मिस्ट्रेस ने बात सुनी तो वो लगभग अपने उसने होश खो दिए, बेहोश सी हो गई। She was sure he would pine and die, उसे ऐसा लगा कि यदि उसका जो, अ, ट्रिकी है, डॉगी है, वो अपनी मालकिन को नहीं देखेगा तो उसको क्या होगा, उसको दुख, तो वो बहुत दुखी होगा, पाइन में बहुत दुखी होगा और वो मर जाएगा। इफ़ यदि वो, if he did not see her every day, यदि वो अपनी मालकिन को डेली नहीं देखेगा। But I took him a firm line, लेकिन उसने भी, जो हैरियट है उन्होंने भी दृढ़ निश्चय कर लिया था। ट्रिकी वाज वेरी इल, उन्होंने कहा बहुत बीमार है। And this was the only way, और केवल यही तरीका है टू सेव हिम, उसको बचाने का। इनफैक्ट I thought, वास्तव में I thought मैंने सोचा, it best to take him without delay, बिना देर किए हम उसको ले जाएं। And followed by Mrs Pumphrey's wail, और उन्होंने फम्फ्री जो थी उन्होंने रोना धोना, वेलिंग्स मीन्स रोना धोना शुरू कर दिया। I marched out to car carrying, मैं उसे कार की तरफ ले गया। The little dog को wrapped in a blanket, blanket में उसको लपेट लिया और गाड़ी की तरफ उसको ले गया। आज के लिए इतना ही, बाकी नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको एक्सप्लेन करूँगी। Thank you.